Hello friends, मैं हूं सुमन, स्वागत है फिर से मेरे एक नई video में। तो फ्रेंड्स, आज इस video में आप लोगों को दिखाने वाला हूं जो 12 वोल्ट का battery charger होता है तो इसको कैसे बनाते हैं। तो और मैं आपको इस video में 12 वोल्ट का battery charger आपको लोगों को दिखाने वाला हूं बना के। तो video को पूरा शुरू से लेके लास्ट तक देखिए और मैं जो काम करने वाला हूं आप आराम से ये काम सीख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, मैं एक डायोड ले लेता हूँ, जो कि हम जो ट्रांसफार्मर होता है उसका जो वोल्टेज आउटपुट होता है तो एसी में होता है, तो डीसी नहीं होता है। तो हमको जो बैटरी होता है वो डीसी में रहता है। तो बैटरी को डीसी का चार्ज करने के लिए हमको एसी को डीसी में कन्वर्ट करना पड़ता है। तो ये देख सकते हैं मेरे हाथ में जो ट्रांसफार्मर है ये 17 वोल्ट का ट्रांसफार्मर है। तो इसका जो आउटपुट है हमको 17 वोल्ट एसी मिलता है, 17 वोल्ट एसी। तो आप 12 वोल्ट का भी ले सकते हैं, 15 वोल्ट का भी ले सकते हैं। तो 20 वोल्ट से अंदर रहना चाहिए तो 12 वोल्ट का battery charger बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं, इसको मैं आपको सप्लाई देके इसको चेक करके आप लोगों को दिखाता हूँ इसका जो आउटपुट है ये कितना वोल्टेज आउट होता है। तो ये जो ट्रांसफार्मर मैंने लिया है ये एक पुराना वाला ट्रांसफार्मर है जो कि मैं यूपीएस से निकाला हूँ, जो हमारा जो कंप्यूटर का यूपीएस रहता है तो इससे निकाला हूँ। तो ये 2 एम्पियर का ट्रांसफार्मर है। तो आप देख सकते हैं, मैं ऐसे में सेट कर लेता हूँ मल्टीमीटर को और आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये 15 वोल्ट आउटपुट दे रहा है। तो फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं 15 वोल्ट आउटपुट दे रहा है। तो हमारा जो बैटरी है आराम से चार्ज हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी मैं आगे दिखाता हूँ आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप, तो आप देखते रहिए और जो video है और इससे काम आप आराम से सीख सकते हैं। तो ये ट्रांसफार्मर का चार्जर बनाने के लिए पहले चाहिए डायोड, क्योंकि एसी को डीसी में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो मेरे हाथ में जो डायोड है ये इसका जो नंबर है I N five four zero eight number है। तो ये जो डायोड है ये 3 एम्पियर का डायोड है, तो इसको मैं यूज करने वाला हूँ। तो ये देख सकते हैं 4 डायोड चाहिए मुझे। तो मेरे को पहले ब्रिज रेक्टिफायर बनाना पड़ेगा, तो बाद में जो एसी सप्लाई है वो डीसी में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को आगे दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं मेरे हाथ में 4 डायोड है। तो इसको कैसा बनाते हैं मैं पहले आपको ब्रिज रेक्टिफायर बना के दिखाता हूँ। अभी इसमें ध्यान देना है, जो डायोड में एक साइड में सिल्वर पट्टी रहता है और पीछे साइड में पूरा सिंपल सीधा रहता है, मतलब कुछ भी नहीं। तो दोनों साइड का जो सिल्वर पट्टी साइड को हमको एक साइड में जोड़ लेना है, ऐसा ट्विस्ट कर लेना है। तो देख सकते हैं आप सोल्डरिंग भी कर सकते हैं डायरेक्ट। तो मैं पहले ट्विस्ट करके इसको सोल्डरिंग कर लेता हूँ।
तो फ्रेंड्स देख सकते हैं जो डायोड का सिल्वर पट्टी साइड रहता है उसको कैथोड बोलते हैं नेगेटिव, और जो उसका अपोजिट रहता है उसको एनोड बोलते हैं जो पॉजिटिव होता है। तो फ्रेंड्स
तो अभी जो मेरा दूसरा साइड है मैं इसको भी जोड़ लेता हूँ, जो कि सिल्वर पट्टी का दूसरा अपोजिट रहता है, उसको आपस में दोनों को जोड़ लेना है, ऐसा देख सकते हैं। ये देखिए, इसको ट्विस्ट करके मैं जोड़ के इसके बाद मैं इसको सोल्डरिंग कर लूँगा। ठीक है, तो अभी दोनों रेडी हो गया मेरा हाथ में। तो अभी दोनों को क्या करना है, दो जो लेग खाली है कोई भी दोनों साइड को आप ऐसा पकड़ के इसको ट्विस्ट करके जोड़ लेना है, ऐसा देख सकते हैं। ये मैं कैसा जोड़ रहा हूँ, ये देखिए, ऐसा जोड़ ले जोड़ लेना है। बाद में इसको आप सोल्डरिंग कर दीजिए, मैं भी इसको सोल्डरिंग कर दूंगा। इसके बाद ऐसा हाथ में पकड़ के इसको घुमा के ट्विस्ट करके इसको जोड़ देना है, फिर इसको सोल्डरिंग कर देना है। देखिए फ्रेंड्स, देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरह से हो रहा है। तो फ्रेंड्स अभी जो ब्रिज है हमारा रेडी हो चुका है, तो इसको मैं सोल्डरिंग कर लेता हूँ अच्छे तरह से, सोल्डरिंग के आयरन की मदद से। ये देख सकते हैं इसको सोल्डरिंग कर लेना है चारों साइड को। तो अभी जो सोल्डरिंग का काम है हो चुका है मेरा, ये देख सकते हैं। ये देखिए सोल्डरिंग हो गया है। ये आउटसाइड जो है बाहर का, तो इसको मैं कट कर लेता हूँ। इसको मैं बाहर का जो साइड है इसको कट कर लेता हूँ। अब अब देखिए देख सकते हैं मैं कट कर लेता हूँ। वह बहुत ही अच्छी तरह से बन गया हमारा ब्रिज। तो अब
तो फ्रेंड्स मैं अभी एक 2200 माइक्रोफैराड का 25 वोल्ट का कैपेसिटर लगाने वाला हूँ। इसमें आप 35 वोल्ट का भी यूज कर सकते हैं। तो फिलहाल ये देख सकते हैं ये कैपेसिटर का जो छोटा वाला जो बड़ा वाला लेग है ये पॉजिटिव है और छोटा वाला नेगेटिव है। ये काला वाला पट्टी वो साइड नेगेटिव होता है। तो इसको मैं लगा लेता हूँ। जो आउटपुट आएगा हमारा डीसी साइड उसमें लगेगा। ये वाला जो देख सकते हैं सिल्वर पट्टी साइड है, ये पॉजिटिव साइड लगेगा और जो बिना सिल्वर पट्टी साइड रहेगा दो, तो वो साइड में हमारा जो है नेगेटिव साइड होगा। तो अभी इसको आप देख सकते हैं, मैं इसको जोड़ लेता हूँ कैपेसिटर को पॉजिटिव और नेगेटिव साइड में। आप उल्टा मत लगाइए, नहीं तो जो कैपेसिटर है बास्ट हो जाएगा। तो इसका काम क्या होता है कैपेसिटर का, जो वोल्टेज होता है उसको फिल्टर करता है और जो करंट का पावर होता है तो वोल्टेज का तो थोड़ा बढ़ाता है उसको, ठीक है। तो अभी अच्छी तरह से मैं इसको सोल्डरिंग कर लेता हूँ दोनों साइड, बाद में आप लोगों को दिखाता हूँ क्या करना है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लग रहा है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए। तो हमारा जो अभी पूरा सेटअप है रेडी हो चुका है, जो कि एसी को डीसी में कन्वर्ट करना है और बैटरी को चार्ज करना है। तो ठीक है, अभी जो ट्रांसफार्मर से वायर दो आता है तो उसको मैं जोड़ के आप लोगों को दिखाता हूँ कौन सा साइड में, और दोनों साइड छोड़ना है, ये दोनों साइड। बाद में दूसरा साइड जो खाली है वो साइड में आपको कोई भी साइड में दोनों वायर को लगा लेना है इसका, क्योंकि एसी का फेज, इसका फेज न्यूट्रल नहीं रहता है। यहाँ पे कोई भी कौन सा साइड में लगा सकते हैं आप।
स्क्रीन में आप लोगों को फ़ोटो दिख रहा होगा, जो एसी एसी लिखा है वही साइड में आपको ऐसा लगा लेना है और जी डी सी प्लस और डी सी माइनस से आपको आउटपुट लेना है। ये देख
तो अभी दो क्रोकोडाइल क्लैम्प ले लेता हूँ, जो चिमटा बोलते हैं, ब्लैक और एक रेड, जो कि हमको पॉजिटिव और नेगेटिव में लगाना है। आप फोटो में देख सकते हैं। तो मैं अभी इसको सोल्डरिंग कर देता हूँ पॉजिटिव साइड में रेड वाला और नेगेटिव साइड में जो कि हमारा ब्लैक वाला क्रोकोडाइल क्लैम्प को। अभी मैं आप लोगों को ये जो बैटरी है इसमें लगा के आप लोगों को दिखाता हूँ कैसा चार्ज होता है। तो आप देख सकते हैं, ये देखिए मैं अभी सप्लाई दिया, ये अभी चार्ज हो रहा है। तो मैं इसको आप लोगों को मल्टीमीटर से दिखा देता हूँ कैसा चार्जिंग हो रहा है। ये आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे 15-16 वोल्ट आपको मिल रहा है जो कि डीसी है। तो अभी मैं इसको आपको कैसा पता चलेगा कि ये चार्ज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो मैं आप लोगों को अभी थोड़ा मॉडिफाई करके आप लोगों को दिखाता हूँ। तो फिलहाल अभी मैं ऐसा बिना लोड पे आप लोगों को चेक करता हूँ। ये देखिए यहाँ पे
यहाँ पे देखिए बीस बाईस वोल्ट दिखा रहा है। तो ये जो हमारा चार्जर है वो सही है, कुछ भी मतलब प्रॉब्लम नहीं है, अभी चार्ज हो, हो जाएगा इससे, ये देख सकते हैं। तो अभी मैं आप लोगों को यहाँ पे भी दिखाता हूँ और कैसे आपको पता चलेगा कि आपका ये जो चार्जर है काम कर रहा है। तो इसके लिए मैं एक एलईडी ले लेता हूँ और एक वन के का ये जो हमारा रेजिस्टेंस है इसको लगाना है। तो यहाँ पे मैं सोल्डरिंग कर लिया यहाँ पे एलईडी का एक साइड को, और बाद में इसको जोड़ना है। किधर जोड़ना है आप लोग देख सकते हैं, जो बैटरी हमारा जो कैपेसिटर लगा है वहीं पे उसका पॉजिटिव और नेगेटिव साइड को लगा लेना है, ठीक है। तो बाद में आप लोग जब चार्ज देंगे इसको ये एलईडी जलेगा। तो आप देख सकते हैं अभी लगा लिया, मैं इसको सोल्डरिंग कर लेता हूँ। बाद में मैं ये आप लोगों को चालू करके दिखाता हूँ कैसा आपको पता चलेगा कि ये चालू मतलब चार्ज हो रहा है करके। अभी सप्लाई देता हूँ, देखिए ये देखिए जब मैं चालू किया तो एलईडी अच्छे से जल रहा है, तो हमारा जो चार्जर है ये काम कर रहा है, तो आपको ऐसा पता चल जाएगा। तो फ्रेंड्स अभी यहाँ पे बैटरी में लगाता हूँ, ये देखिए ये अभी जल रहा है। तो जब मैं पावर कॉर्ड निकाल देता हूँ तब भी जलेगा वो। तो इसके लिए हमको थोड़ा यहाँ पे मॉडिफाई करना पड़ेगा। तो इसके क्या कर लगाना है, एक डायोड लगाना है। बाद में आपका जो रिवर्स करंट है मतलब वोल्टेज है यहाँ पे नहीं आएगा। तो इसके लिए हमको एक डायोड यूज करना है यहाँ पे, जो कि इसको जब बैटरी चार्ज के लिए आगे भेजेगा और जब पावर चला जाएगा तो इसका जो करंट मतलब वोल्टेज है पीछे नहीं आएगा, ठीक है। तो इसके लिए इसका जो चार्जिंग का जो पॉजिटिव साइड में एक में यहाँ पे डायोड लगा देता हूँ, सेम डायोड यूज करना है, ये देख सकते हैं आप वीडियो में देख सकते हैं अच्छे से। ये देखिए यहाँ पे मैं लगा के इसको सोल्डरिंग कर दिया। अभी हमें जब चार्जिंग को लगाऊंगा तो ये जो एलईडी बल्ब है नहीं जलेगा, जब मैं पावर सप्लाई दूंगा इसमें तब ये जलेगा। ये देख सकते हैं अच्छे से दिख रहा है। अब मैं सप्लाई दे के आप लोगों को दिखाता हूँ, तब ये जो लाइट में लगाया एलईडी बल्ब तब जलेगा। अभी अभी देखिए ये अभी जल रहा है। अभी मैं वोल्टेज भी आप लोगों को चेक करके यहाँ पे दिखाता हूँ। ये देखिए चौदह पंद्रह सोलह वोल्ट ऐसा आ रहा है। तो ये हमारा जो चार्जिंग है ये सही हो रहा है और यहाँ पे फ्लैशिंग भी हो रहा है। देखिए दो चिमटा को शॉर्ट करने के बाद ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छे तरह से फ्लैश हो रहा है, ठीक है। तो अभी मैं थोड़ा बड़ा बैटरी आप लोगों को चार्ज करके आप लोगों को दिखाता हूँ, जो कि बारह बारह वोल्टेज का ये जो बैटरी है, बारह वोल्ट बारह एच का बैटरी है। इस इसको हम ज़्यादा से ज़्यादा जो स्प्रे मशीन रहता है उसमें यूज करते हैं। तो ये वाला चार्जर ऐसा बना के आप लोग स्प्रे मशीन का जो बैटरी है चार्ज कर सकते हैं। ये देख सकते हैं इसमें भी बहुत ही अच्छे तरह से आपका चार्ज हो जाएगा। और ये लाइट भी आप लोगों को जला के दिखा देता हूँ। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से जल रहा है, देख सकते हैं। फिर और एक मैं इसको फ़ैन, ये देखिए ये डीसी फ़ैन है बारह वोल्ट का, इसको भी मैं आप लोगों को चालू करके यहाँ पे दिखा देता हूँ कैसा चल रहा है, ये देख सकते हैं।
ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से चल रहा है, देख सकते हैं। तो हमारा चार्जर है पूरा कंप्लीट हो चुका है। इसमें आपको कुछ प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट कर सकते हैं और ऐसे ऐसे वीडियो देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो फिर मिलते हैं और एक वीडियो में। धन्यवाद।